सर्गुजा में बोले पियम मोधी कहा कॉंग्रेस के घोशना पत्र पर मुस्लिम लीग की छाफ है पियम ने सर्गुजा में महारैली को क्या संबोधित कहा कॉंग्रेस सम्विधान बदलकर स्थी स्थी ओविसी का हक अपने वोट बैंक को देना चाहती है लखनाओ बीजेपी कार्याले में सीम योगी ने मीडिया सेंट्र का किया उद्घाटन इस दौरान कई मंत्री भी रहे मौजों सीम योगी ने कॉंग्रेस पर बोला हमला कहा कॉंग्रेस दलितों पिर्चुडों का आरफ्चन चीन कर मुसल्मानों को देना चाहती है आपदा प्रती रोधी बुनियादी धाजी पर अंतरास्टिये सम्मेलत 2024 को पियम मोधी ने किया संबोधित कहा पिछले कुछ वर्षों में CDRI की व्रिधी प्रभावशाली रही है पियम मोधी ने प्राकृति का अपदाओ पर जताई चिंता बोले इस कॉन्फरेंस पर का फोकस वैश्विक दक्षित बढ़ है सैम पित्रोधा के विरासर टैक्स वाले बयान से कॉंग्रेस दे किया किनारा जहराम बोले ये पार्टी का विचार नहीं विरासर टैक्स पर बढ़ते विवाद को लेकर सैम पित्रोधा ने दी सफाई कहा ये मेरा व्यक्तिगत बयान था कौन कह रहा है कि ऐसा भारत में हो पियर मोधी का बड़ा बयान कहा इंडिया गट बंधन को दिया आपका वोट केंद्र में सरकार नहीं बना सकता विजेपी को दिया आपका वोट विक्सक भारत बनाएगा आज से थम जाएगा लोग सबा चुनाव के दूत्रे चरण के लिए प्रचार 26 अपरेल को 13 राज्यों की 89 सीटों पर डाले जाएगे वोट बीजेपी नेता सीपी जोशी ने दिया विवादित बयान कहा बाबर का बच्चा बच्चा जैश्री राम बोलेगा उतरप्रदेश के उप मुखे मंत्री बजेश पाठक का बड़ा बयान कहा समाजवादी पार्टी भ्रमित है उनके पास कोई नीती और जिन्डा नहीं है ब्रजेश पाठक का चुनाव को लेकर बड़ा बयान कहा कन्नौज में भी बीजेपी की प्रचंड जीत होगी यूपी की कन्नौज सीट से अब अखलेश यादों खुद लड़ सकते हैं चुडाओ तेज प्रताप यादों का नमांग कर चला कन्नौज से अखलेश यादों के चुनाव लड़ने के सवाल पर बोले सांसत सुप्रत पाठक कहा उन्हें लगता है कि कन्नौज से किसी को भी चुनाव लड़ा कर जीत लेंगे बैंगलोरू में प्रेंका गांधी ने पियम मोदी के मंगल सूत्र वाले बयान पर किया पलटवार कहां मेरी मा का मंगल सूत्र देश पर कुर्बान हुआ नोड़ा में आज शाम छे बजे और तालिस घंटे के लिए बंद रहेंगी शराब की दुकाने पूरे नोड़ा में आज से ड्राइगे सुप्रिम कोट के सवाल के बाद भ्रामक विज्यापन मामले बे पतंजली ने फिर्चपुआई माफी सिछली बार से बड़ा आकार हिमाचल प्रदेश के मंत्री और मंडी से कॉंग्रेस उमिद्वार विक्रबादित्य सिंग ने कहा निश्चत तौर पर हम हिमाचल प्रदेश के चारो सीटे जीते हैं भारत निर्वाचन आयोग ने मत दाताओ कारी करताओ को धमकाने को लेकर टीमसी विधायको दी कारण बताओ नोटिस अचार सहीता का उलंगन करने के लिए विधायक हमी दुल रह्मान को जारी किया गया नोटिस कॉंग्रेस नेता सचिन पैलेट का चुनाओ को लेकर बड़ा बयान कहा ये एक राश्टिय चुनाओ है चुनाओ का एजन्टा विकास प्रगती सम्रिध्धी होना चाहिए उद्धो ठाकरे के आप अस्ती जनक बयान पर भढ़के एक नाश्रिंदे कहा वे आम मज़्दूर को सियम बनाना हजब नहीं कर पा रहे हैं ए आई एम आय प्रमुको ओएसी का बड़ा बयान कहा पीम मोदी का एक ही गारंटी है मुसल्मानों से नफरत की गारंटी सुप्रीम कोट ने चाइल्ड केर को लेकर सरकार को दिया आदेश कहा चाइल्ड केर लीव पर अपनी नीटी में बदलाव करें सरकार गंगा प्रदूशन मामले में जीटे सक्त पानी खराब करने पे कई शहरों का योगता वी एमसी की पूरे मुंबई में 5% पानी की कटोती की घोशना लोगों को समहल कर पानी खर्च करने की दीसला मौसम विभाग ने उत्तर प्रदेश के 32 जीलों पे लू चलने की दीचेतावनी लू के साथ चलेगी दूलबरी हवाय बढ़ोतरी चीम पाकिस्तान की बढ़ी परिशान की डीटी जूल झूल झाल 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 की एंप की लूए раз